आप सबको खुश आमदीद। शो का नाम है The Mishi Khan Show और मेरी कोशिश होती है कि आप लोग इस वक्त, क्योंकि सर्दी बहुत है उसकी वजह से कुछ लोग डिप्रेस्ड होते हैं, कुछ लोग महंगाई की वजह से टेंशन में होते हैं, तो मेरी कोशिश होती है कि उनको थोड़ा सा रिलीफ फैक्टर दिया जाए। तो आज के शो में आप हिस्सा ले सकते हैं कॉल करके। आ, हमारे नंबर सही हो गए ना? एट ज़ीरो वाला, एट ज़ीरो वाला नंबर है, लेकिन कोई बात नहीं, eight zero eight zero nine four five two one zero five one अगर इस्लामाबाद रावलपिंडी से बाहर हैं आप। उसके अलावा आज का सवाल सबसे पहले आपको बता दूं कि इंसान के हाथ की हथेली में कितनी हड्डियां होती हैं। उफ, इतना टेक्निकल <laughs> सवाल। इंसान के हाथ की हथेली में कितनी हड्डियां होती हैं? कॉल आप कर सकते हैं zero five one eight zero nine four five two one पे। बाकी सोशल मीडिया पे आप जा सकते हैं। ज़ीरो ज़ीरो कह रही हूँ, how is it possible? इतना अच्छा खूबसूरत गाने की परफॉर्मेंस के बाद तो थोड़ा सा हिल गया है दिमाग। सो, आप लोग मिशी खान ऑफिशियल टू जो है वो इंस्टाग्राम पे है, मिशी खान एट मिशिलिशियस जो है वो ट्विटर पे है, the Mishi Khan show is on Facebook, और उसके अलावा यूट्यूब पे भी मिशी खान ऑफिशियल है, और साथ में जो टिकटॉक है उस पर भी मिशी खान ऑफिशियल है। माशाल्लाह से नाज़रीन टिकटॉक पे ऐसी कोई आबादी फॉलोअर्स की बढ़ती जा रही है माशाल्लाह। So thank you so much, जितने लोग देख रहे हैं वो लोग सपोर्ट करते हैं, thank you so much. और साथ साथ जो Kay2 TV ऑफिशियल है उसका जो इंस्टाग्राम हैंडल है that is Kay2 TV, और उसके अलावा फेसबुक पे भी Kay2 TV ऑफिशियल है, और जो हमारा ऑफिशियल यूट्यूब का चैनल है जिस पे अगर आपसे प्रोग्राम्स मिस हो जाते हैं तो वहाँ पे पूरे पूरे प्रोग्राम अपलोडेड हैं, that is also Kay2 TV official. Kay2 TV जैसे ही आप टाइप करेंगे टर्म तो बेल आइकन को भी दबा दें और साथ में सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको जो भी लेटेस्ट शोज़ अपलोड होते हैं वो आपको जो है ना नोटिफिकेशन आ जाएगी। सवाल आज का फिर से सुन लें कि इंसान के हाथ की हथेली में कितनी हड्डियां होती हैं। आज है सजाद अली जो कि हमारे पाकिस्तान के मायानाज सिंगर है, उनका तमाशा जो है वो आपको सॉन्ग सुनाएंगे। और आज बहुत ही मुझे खुशी हो रही है कि फ़िल्म और Drama के बड़े मायानाज अदाकार आज हमारे साथ होंगे जिन्होंने मुख्तलिफ प्रोडक्शंस में काम किया और यकीनन आप उनके बहुत सारे जो कैरेक्टर्स उन्होंने प्ले किए उनके आप मद्दाह हैं। आज हमारे साथ अमेजिंग से Latif Sheikh साहब होंगे, उनसे खूब बातें करेंगे, पास्ट वो कहते हैं ना गोल्डन पास्ट की मेमोरीज़ को दोबारा से रिवाइव करेंगे और आप लोगों के भी सवालात होंगे। सो आज बहुत मज़ा आने वाला है और मज़ा उस वक्त आएगा जब मैं मम्मी को कह दूँगी अस्सलाम वालेकुम मामा, क्या हाल है आपके, ठीक ठाक हैं आप, खैरियत से? दार भाईजान और बार भाईजान को मेरा ख़ास सलाम। दार भाईजान नाज़रीन कराची में इस वक्त मम्मी के साथ इंजॉय कर रहे हैं, बड़ी सख्त सुना सर्दी वहाँ पे कोल्ड वेव आई है Balochistan से, तो वहाँ के लोग भी अब जो है ना they are pretty much enjoying the winters. और यहाँ पे आपको पता है आज कल और परसों अपेरेंटली परसों नहीं दो दिन के लिए सख्त जो बारिश के जो है वेदर रिपोर्ट में आया हुआ है। So please be careful, mask पहने। कोरोना वायरस भी बहुत फैला हुआ है और सर्दियों में आपको पता है जो भी बीमारी या ज़ख़म या कोई भी चोट लगती है वो बहुत थोड़ा टाइम लगा के ठीक होती है। सो ऑल जितने लोग इस वक्त अलील हैं, मेरी और पूरी टीम की तरफ से उनके लिए ढेर सारी दुआएं कि वो जल्द से सेहतयाब इंशाअल्लाह हो जाएंगे। कुछ लोग बहुत ज़्यादा परेशान और स्ट्रेस में आ जाते हैं, तो स्ट्रेस की वजह ये होती, स्ट्रेस की सबसे ज़्यादा जो मैं कहूँगी नुकसानदेह चीज़ है, खाम खा छोटी छोटी बातों पे स्ट्रेस करना, कि आपकी कुव्वत मुदाफ़ियत जो कि इम्यूनिटी है वो बहुत ज़्यादा उससे लो हो जाती है। तो कोशिश करें कि दुआ अपने लिए मांगें और अगर बीमार हो गए हैं तो कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला अगर आपको तकलीफ़ में देखते हैं तो आपको उसकी जो है ना शिफा भी देते हैं। सो उन पे भरोसा रखा करें। अस्सलाम वालेकुम सबको वंस अगेन। एक हमारे साथ अच्छा शहबाज भाई ना, where are you Shahbaz भाई, are you in this world at the moment? मैंने मम्मी का सलाम कब से कर दिया है, इतना ही प्यारे याद दिला रहे हैं मुझे। अच्छा अम्मा जी दोबारा से आपको अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप, ठीक ठाक हैं? कभी कभी रीमा की आ जाती है। अब एक कंट्रोवर्सी चल रही है, I don't want to take any names, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगी, ना ही मैं किसी और का नाम लेना चाहूँगी, लेकिन प्लीज़ ये जो सेल्फी स्टिक, जिसको मैं सोटियाँ कहूँगी, सेल्फी स्टिक लेके हर जगह पे पहुँच जाते हैं लोग, और वो जब आप किसी ओल्डर इंसान की जो है वीडियो बना रहे होते हैं ना, तो उनको यही लगता है, क्योंकि वो टेक सैवी नहीं होते, उनको यही लगता है कि अच्छा यार ये अपने हमारे घर के लिए अपने लिए वीडियो बना रही है तो मैं चलो इसके सवाल का जवाब दे देती हूँ। तो बहुत मुझे दुख होता है कि लोग ये स्टिक्स उठा के बस हर एक से जो है उनके एंगल्स भी नहीं बनाते, फिर उनका थोड़ा सा ऑफ एंगल भी आता है। तो प्लीज़ पूछा करें उनसे, ये बहुत इन्फ्रिंजमेंट ऑफ प्राइवेसी है कि आप किसी की वीडियो लेके बना के वो नशर कर देते हैं और फिर बाद में कहते हैं वो नहीं जी मेरा ये मतलब नहीं था। सो, मतलब हो या ना हो, आपको पहले उनसे परमिशन लेनी पड़ती है। अब मेरा अगर यूट्यूब चैनल है और मैं किसी का इंटरव्यू लेती हूँ तो मैं उन्हें कहूँगी कि जी ये मैं यूट्यूब चैनल के लिए ले रही हूँ, या आप हमारे इस चैनल के लिए हम लोग यूट्यूब पर डालेंगे। ये नहीं है कि आपने स्टिक उठाई और किसी का भी इंटरव्यू लिया, तो लोग कुछ माइंड करते हैं। And I think that's very very जायज़ बात है कि आपने उनकी परमिशन के बगैर जो है उस वीडियो को लगा दिया। सो, ये कि sometimes you have to be very very careful. Age और उसके साथ ना थोड़ी सी ग्रेस और थोड़ा सा बुर्दबारी भी बड़ी ज़रूरी होती है। ऑन this note लेते हैं क्विक सी कॉल, और आज बन रहा है चिकन चाउमीन, मी भी बोलते हैं लोग, चिकन चाउमी पर मिन है वो। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
हेलो अस्सलाम वालेकुम मिशी अभी।
वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप, कौन बात कर रही हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, हानिया चकवाल से बात कर रही हूँ।
कौन बात कर रही हैं? हानिया।
हानिया।
हानिया फ्रॉम चकवाल।
जी।
हानिया, आपका हील्स का जूता निकला था परसों, पता है आपको इस बात का?
जी, उस दिन मैंने शो देखा था।
देखा था शो? तो अब वो कब आप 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 यहाँ से फ़ोन मुझे खुदाफिज कहेंगी ना तो फ़ोन बंद नहीं करना। गुलदाद भाई आपका नंबर शंबर सब ले लेंगे ताकि आपको फिर वो डिस्पैच हो जाएगा हील्स का जूता जो है।
मैंने सही, मैंने वो लिखवा दिया है।
ठीक है। अच्छा, आज के सवाल का जवाब?
एड्रेस।
चिकन।
ऐसा ही तो मुझे नहीं पता आज के सवाल का जवाब।
इंसान के हाथ की हथेली में कितनी हड्डियां होती हैं?
पाँच या उससे ज़्यादा।
पांच होती हैं ये आज मेरे जो ज़बरदस्ती टीम है उन्होंने ये सवाल निकाला है, अब देखते हैं कि क्या जवाब है।
जी।
बाकी है ना, हाथ की हथेली भी है।
बहुत मुश्किल सवाल निकाला है
तो अच्छा, आज की रेसिपी ज़रूर ट्राई करना। ये मैं आप लोगों को इसलिए दे रही हूँ, ये फुल मील होती है और सैटरडे कल वीकेंड है, परसों संडे है, तो आप लोग सर्दी में ये ना ज़्यादा मज़ा आएगा आपको खाने में चिकन चाउमीन।
सही हो गया।
ठीक है।
मेरी मम्मा को और छोटी सिस्टर को हाय बोल दें।
मम्मा, मम्मा को आपकी और छोटी सिस्टर का नाम क्या है?
ईमान।
ईमान, ओके ठीक है।
जी।
ईमान को और इनकी हानिया की मम्मा को मेरा अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं, खैरियत से? लॉट्स ऑफ लव, बहुत बहुत शुक्रिया आपने कॉल की। और नाज़रीन, ये हमारी कॉलर जो है उस दिन इतनी सारी पर्चियों में से हानिया चकवाल का नाम आ गया। So thank you once again. अब चलते हैं अपनी कुकिंग की तरफ, बिकॉज नाज़रीन ऐसी ऐसी बात नहीं है, ये कोट, लॉन्ग कोट, ये मैट्रिक्स का कोट, ये आपको इन जूतों के बारे में बता दूं, these are pure leather shoes और ये मैंने रोम से लिए थे ईयर 2006 में। अगर आप दिखाना चाहें तो आप दिखा दें। ये कब, मतलब ये मुझे लग रहा है मेरे पैर के साथ बने में इतने कंफर्टेबल हैं। ये देखें आप, ये देखें। और ये कहते हैं ना, आपको चीज़ें जो अच्छी क्वालिटी की होती हैं आप उनके पैसे ज़्यादा देते हैं, लेकिन वो लॉन्ग लास्टिंग होती हैं। ये नहीं कि दो दिन के बाद जो है वो तलवा उधर जा रहा है और जूता उधर जा रहा है। सो <laughs> जूते के तलवे होते हैं ना, तलवे, कुछ उर्दू के वर्ड्स जो है ना वो मुझे थोड़े से ट्रिकी से लगते हैं। ये मैं अपना कोट इधर रखूं क्योंकि मैं इस वक्त कुकिंग करने जा रही हूँ और इधर क्योंकि मैं आ गई हूँ तो हमारे जो प्रॉप्स हैं और ख़ूबसूरत जो सोफ़ाज़ और एक्सेसरीज़ हैं, they have been sponsored by Bella's Interiors, जिनका जो आउटलेट है वो है बहरिया टाउन रावलपिंडी सिविक सेंटर में। तो इधर आप जा सकते हैं और इनके लेटेस्ट जो है डिज़ाइंस देख सकते हैं। सो थैंक यू, इनके बिलाल का बहुत शुक्रिया, हमारे सेट डिपार्टमेंट का भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत। तो अब चलते हैं नाज़रीन, let's go and cook some chicken chow mein. Hello, अस्सलाम वालेकुम,
जी वालेकुम सलाम।
कौन बात कर रहे हैं? टाइम
मोहब्बत हुसैन अटक से बात कर रहा हूँ। मिशी खान कैसी हैं?
मोहब्बत टूडू। कैसे हैं मोहब्बत खान, आप खैरियत से हैं?
अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं, सेहत वगैरह अच्छी है आपकी?
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अभी तक तो माशाल्लाह से सही चल रहा है सब कुछ।
आपका एक शो मिस हुआ था तो मुझे बड़ी परेशानी थी, मैंने कहा अल्लाह तबारक ताला मिशी खान को सेहत बख्शे।
नहीं नहीं, बस उस शो में उस दिन ज़रा मेरी तबीयत नासाज थी कि मैं फिर उसके बाद शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हो गई थी और वापस बैक टू द पवेलियन.
मलक साहब आए थे ना आपकी जगह पे।
जी जी बिल्कुल।
अच्छा मिशी खान, एक तो आपसे बात करनी थी, ये मेरे पासेस निकले थे ना जब आपने शो किया था पिछले मंथ में, एक आमना ने विन किया था और दूसरा मैंने, तो वो मुझे K2 वालों ने राब्ता नहीं किया और अभी तो वो फेस्टिवल भी खत्म हो गया है।
कौन सा फेस्टिवल?
ये इस्लामाबाद में फैमिली फेस्टिवल जो हुआ था ना, पोस्टपोन।
अच्छा जी जी, नहीं नहीं एक सेकंड मोहब्बत साहब, वो जो बारिश हो रही थी ना उसकी वजह से वो जो शो था वो कैंसिल हो गया था उन तीन दिनों में।
जी
पाँच, छः और सात जनवरी 2022 को होना था, राइट? उसके बाद वो रीस्केड्यूल हुआ था, रीस्केड्यूल होने के बाद वो चौदह, पंद्रह और सोलह जनवरी को हुआ।
अच्छा ठीक है,
तो वो क्योंकि आपके टिकट्स तो वो जो थे वो ऑलरेडी प्रिंटेड थे, तो इस वजह से वो फिर ज़ाहिर है वो आ, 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 मौसम की ख़राबी के वजह से, वरना आपको तो टिकट जो है आपने विन कर लिया था।
अच्छा। अच्छा। चलो।
किस्मत की बात है मोहब्बत साहब, क्या करें, किस्मत से कौन लड़ सकता है, बताएं मुझे। हैं हमारे साथ किस्मत का खिलौना। नाज़रीन ये देखें लेटेस्ट, ये देखें, चेक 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 चेक, ओए निकल गया वो। ये है हमारा खूबसूरत पेपर मिल। आजकल वो जो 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 बड़ी ट्रेडिशनल टाइप की पेपर मिल होती है ना, यूं वाली, वो सबसे अच्छी होती है। अब ये छक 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 कौन करेगा। अच्छा, इसके लिए आपको दो पैकेट चाहिए आपको, या एक पैकेट या डेढ़ पैकेट जो नूडल्स होते हैं, एग नूडल्स हों तो ज़्यादा अच्छा है। ये देख लें, ये नूडल्स जो है ये बॉईल करके, बॉईल करने के टाइम पे आपने इसमें थोड़ा सा ऑयल और नमक डालना है ताकि ये बिल्कुल चिपके नहीं। इसमें क्योंकि उस वक्त नहीं डाला था तो मैं इसमें एक टेबल स्पून सिर्फ ऑयल ऊपर से हल्का सा ड्रिजलिंग कर रही हूँ, ड्रिजल, दैट्स इट, ताकि ये खूबसूरत हो जाए बहुत ज़्यादा। बारीक चॉप की भी ये जूलियन स्टाइल की गाजरें हैं, ये देख लें, शिमला मिर्च है और हरी प्याज है, तीन चीज़ें हैं। अब आपकी मर्ज़ी है कि आपने और इसमें चीज़ें ऐड करनी है। इसमें चिकन चाउमीन में यही ऐड करें तो सबसे अच्छा है। और एक डेढ़ कप के बराबर है ये बंद गोभी, जिसको हम कैबेज कहते हैं। इसमें आपको बारीक ये वाले, बेशक आप कीमा इस्तेमाल कर लें, मैं इस वक्त जो है इसमें जो चिकन पीसेस हैं वो इस्तेमाल कर रही हूँ। ये आप देख लें चिकन के पीसेस हैं, और इसमें मैं थोड़ी सी अभी से इसको थोड़ा सा मैं सीज़न कर रही हूँ, इसमें कुटी हुई काली मिर्च और थोड़ा सा मैं नमक शामिल करके इसको हमने थोड़ा सा मैरिनेट कर लें या पकाने से पहले थोड़ा इसमें फ्लेवर अच्छा आ जाएगा। बाकी जो इसमें चिली गार्लिक सॉस यूज़ होगा, जिनको मिर्चें नहीं पसंद वो जो टोमेटो केचप है वो इस्तेमाल कर लें। एक से डेढ़ टीस्पून जो गार्लिक जिंजर पेस्ट है, लहसुन अदरक का पेस्ट वो इस्तेमाल होगा। हस्ब ज़ायका नमक, कुटी हुई लाल मिर्च वो भी ऑप्शनल है, अगर आपका अलहदा से भी रख लें किसी ने अगर ड्रिजल करनी हो। सोया सॉस डलेगा इसमें, चिली सॉस डलेगा और साथ में सिरका डलेगा। That's about it. बाकी ये बेसिक वाला मैं आपको बता रही हूँ, बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें कर रहे होते हैं, लेकिन ये कि अब मैं इस वाली देगची में बनाएंगे हम कीमा। पहले कीमे को उधर करते हैं, फिर उसके बाद quick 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 stir fry करना है हमने। ये जी आ गई बात। अब एप्रन लगा लें जल्दी से, इसमें काफ़ी शीड़ा शाड़ी होगी। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम।
जी कौन बात कर रहे हैं?
हेलो जी, मिशी खान बात कर रही हैं।
जी जी
जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। कौन बोल रहे हैं?
जी मैं नाहिद बोल रही हूँ। सुखो से, गुजर खान के पास एक गांव है सुखो।
सॉरी बोल रही हैं। अच्छा अच्छा, गुज्जर खान के पास गांव है, असद बात कर रहे हैं।
नहीं, मैं उनके मिसेस बोल रही हूँ, नाहिद अख्तर।
अच्छा माफ़ कीजिएगा, आप उनकी मिसेस बोल रही हैं। जी जी फरमाइए, क्या कहना चाहेंगी? हाथ लगा लिए बालों को फिर से। क्या कहेंगी?
जी मैं आप आपके ड्रामे बहुत देखती थी, पहले आप बनाती थी इन ड्रामे।
पहले मैं आती थी Drama में। जी जी अच्छा
जी आप बहुत प्यारी हैं, आप बहुत अच्छी बातें करती हैं।
अच्छा, thank you जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सो आपका अपना प्यारा नाम क्या है?
जी
कीमा।
जी मेरा नाहिद अख्तर नाम है।
नाहिद अख्तर, ओ सो स्वीट।
जी
हमारी पाकिस्तान की मायानाज गुलकारा भी नाहिद अख्तर जी हैं।
जी मेरे पापा ने रखा था मेरा नाम नाहिद अख्तर।
जी जी अच्छा, बड़ा प्यारा नाम है आपकी तरह। तो ये बताएं कोई अच्छा सा सॉन्ग सुना दें, या पहली दफ़ा कॉल की है, कुछ अच्छा सा कोई शेर सुना दें, चलें कुछ सुना दें, कुछ तो सुनाएं।
जी जी नहीं ना, सॉन्ग नहीं आता, सॉन्ग नहीं। जी क्या सुनाऊं,
नाहिद अख्तर अब आपने कॉल किया तो कुछ तो सुनाओ ना, ये क्या बात है, ये क्या,
क्या सुनाए, कुछ भी नहीं ना आता।
ये खाना पकाना तो आता है
ना आता है।
बस। आज फिर ये देख लेना कि ये चिकन चाउमीन आपने देखनी है और अपने प्यारे से मियाँ असद को खिलानी है।
जी जरूर जरूर खिलाएंगे, आपको भी खिलाएंगे, आप कभी आए ना हमारे गांव।
ठीक जरूर खिलाएं। गुज्जर खान, वैसे गुज्जर खान में आई भी हूँ,
जी जी आप किस जगह आई थी?
पता कैसे? मैं जा रही थी वो मिट्टी के बर्तन लेने, वो तंदूर नहीं होता मिट्टी का, तो मैं रवात तक गई, फिर मैंने कहा चलो
हाँ हाँ उधर बहुत मशहूर है, रवात में भी और गुजर खान में भी।
नहीं नहीं रवात से आगे गई हूँ तो साथ पे बोर्ड लगा था गुज्जर खान। वहाँ के बाजार में मैंने अपना वो अबाया पहन के वो मास्क वास्क लगा के ना, तो मैं अंदर, इतना मज़े का बाजार है ना वो गुज्जर खान का, मैं जा चुकी हूँ।
हाँ जी साग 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 खाएंगी?
साग खाएंगी?
जी
कब खाएंगे?
हाँ मैं आपको खिलाऊंगी जरूर। आप इस्लामाबाद में से बोल रही हैं ना?
इस्लामाबाद में कोई बात नहीं, गुज्जर खान तो मेरे घर से कोई पंद्रह मिनट की ड्राइव है, उड़ती हुई आऊँगी मैं। आजकल उड़ने वाली गाड़ियाँ भी निकल आई हैं।
ठीक है, thank you so much Asad साहब, उनकी बीवी जो है। अच्छा राजी, मुझे लग रहा है मेरा ब्लश ऑन बहुत ज़्यादा तेज़ हो गया। I feel it, you know, I don't feel it. अच्छा, अब आ जाते हैं चिकन पे। चिकन गुलदार भाई ने बहुत खूबसूरती से बड़ी प्यारी काटी है, लेकिन इसको मैं थोड़ा सा और छोटा करूँगी। क्यूब्स हमने बनाने हैं, ये लंबाई में स्ट्रिप्स बना दिए हैं उन्होंने। चलो ये भी ठीक है, लेकिन थोड़ा सा मैं इसको छोटा कर लेती हूँ। जब तक मैंने इसमें, हम लोग जब तक कीमे के बजाय हम ये जो है ना, एक सेकेंड इसको मैं साइड पे कर लेती हूँ। जो सब्ज़ी है ना उसको मैं क्विक सा स्टर फ्राई करते हैं। इसमें यही वाला ऑयल डालते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये डाला, इस वाले पैन को इधर रख लेते हैं और नाउ इट्स गोना स्टार्ट. जब तक मैं इसको भी कर लूँ, छोटे क्यूब्स आपने करने हैं। स्ट्रिप्स में ये होता है कि स्ट्रिप्स आप जब वो स्वीट एंड सावर चिकन या वेजिटेबल चिकन बना रहे होते हैं उसमें स्ट्रिप्स ठीक रहेंगी। इसमें थोड़े से छोटी चिकन की ज़रूरत होती है। हेलो अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं मिशी खान जी?
मैं जी जी खैरियत से, आप सुनाइए कैसे हैं? खैरियत से हैं? कौन बात कर रहे हैं? हेलो, आए नाजरीन, ये एट ज़ीरो का नंबर ना, ये जिंक्स नंबर है, जिंक्स हो जाता है कभी कभी, लेकिन कोई बात नहीं है। आप शुक्र है आ रहा है, ऐसा जो मौसम का हालात हैं बाहर, it is going to rain very strongly. अच्छा जी, ये हमने ये देखिए आपने जिस तरह हाथ का कीमा नहीं होता, बस आप समझ लें हाथ का कीमा ही है कि छोटे छोटे इसमें पीस हैं। इसमें मैं अब ऑयल डाल दिया, इसमें मैंने क्या करना है, क्विक सा स्टर फ्राई करना है बंद गोभी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये ये गई, जैसे ये गई है आपने इसमें सोया सॉस डालना है, टरारारा जनरस ये डाला, थोड़ा सा सिरका डाला एक टीस्पून के बराबर ये, और आपने चिली सॉस डाला ये। अब हमने क्या किया, धड़म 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 ये, इसको आपने अच्छा सा स्टर फ्राई, इसको ज़्यादा नहीं आपने करना क्योंकि इसकी जो वो खस्तगी है ना, खस्तगी वो रह जाएगी। आए ना, क्या कर रहे हैं आप लोग? ओके, ये मैं इसमें डाल रही हूँ, ये हमने ये बस आपने इसको, इसमें मैंने थोड़ा सा कुटी हुई काली मिर्च और हस्ब ज़ायका नमक और pinch of red chilli flakes. ये आपने देखा, इसको ज़्यादा कुक करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। हम एक बोल है उसमें ये डालते जाएंगे। हेलो अस्सलाम वालेकुम,
वालेकुम सलाम मैम, कैसी हैं आप? ठीक हैं
मैं ठीक ठाक, खैरियत से। आप कौन बोल रहे हैं?
मैम? हनान बोल रहा हूँ गुजरांवाला से।
हरनान फ्रॉम गुजरांवाला। कैसे हैं हरनान? ठीक ठाक हैं, खैरियत से आप?
मैम शुक्र अल्लाह का। मैं फर्स्ट ऑफ ऑल आपकी ड्रेसिंग की मैं तारीफ करना चाहूँगा, such awesome ma'am.
अच्छा, thank you, thank you so much. सर्दियाँ हैं ना?
मैम जी जी मैम, और देन मैम मैं आंसर देना चाह रहा था आपको कि ट्वेंटी सेवन होती हैं।
जी जी बिल्कुल। हनान 27 हड्डियां होती हैं हाथ की हथेली में।
जी जी मैम।
अच्छा, वेरी नाइस। आप पढ़ते हैं हनान किस क्लास में?
मैम बी कॉम ऑनर्स मैंने किया recently.
B e commerce.
और B com honours commerce.
अच्छा, बी कॉम किया। अच्छा, ओके ओके, ज़बरदस्त।
Yes
तो आ, मैं एक्चुअली मैं इसलिए भी कहती हूँ कि अब जनरेशन्स जो हैं वो मुख्तलिफ होती जा रही हैं। जनरेशन एक्स थी, फिर वाई थी, फिर जी थी, फिर उसके बाद अब जो है आप लोग जो है मिलेनियल्स हैं सारे, तो उसके साथ साथ भी थोड़ा ड्रेसिंग का ख्याल करना पड़ता है ना, क्योंकि हर एज के इंसान हैं हमारे माशाल्लाह मुल्क में।
जी जी बिल्कुल।
तो आप सर्दियों में कैसी करते हैं ड्रेसिंग,
मैम इस तरह ही लॉन्ग कोट पहन लिया, बस स्वेटर वगैरह इस तरह की।
है ना? कैप भी पहनते होंगे आज। जो लेटेस्ट लड़कों की जो स्टाइल है कैप पहनने का, वो बड़ा मज़े का होता है, है ना?
यस मैम, यस बिल्कुल।
चलो very nice, thank you so much. कोई आपकी फरमाइश है हनान? आज चिकन चाउमीन बन रहा है, आप ज़रूर अपनी वालदा से या घर में किसी को कहना आपको बना के दें, ठीक है? Thank you so much Hanan, was very. ये अब आगे इसमें डालेंगे गाजरोले, गाजरू डालेंगे इसमें। ये गाजर डाल दी, साथ ही शिमला भी डाल दें आप। हरी प्याज हमने एंड में रखनी है, हरी प्याज को बिल्कुल छेड़ा छाड़ी नहीं करनी, वो एकदम सौगी होती है और बिल्कुल मज़ा नहीं आता। सेम एक पिंच ऑफ ये चिली फ्लेक्स, एक पिंच काली मिर्च, एक पिंच यानी चुटकी बराबर ये आ, नमक है, और इसमें भी थोड़ा सा एक टीस्पून सिरका, एक टीस्पून चिली सॉस और एक ही टीस्पून जाएगा इसमें सोया सॉस का। अब आ जाते हैं ये, इसको आपने अच्छी तरह क्विकली थोड़ा सा स्टर करना है। और एक हमारे साथ कॉलर है, उनको लेके, अच्छा नहीं ब्रेक है, ओके नाज़रीन ब्रेक है, ब्रेक पे जाना ज़रूरी है क्योंकि कमर्शियल ब्रेक है। लेते हैं क्विक सा ब्रेक, उसके बाद वापस आते हैं। That boy is not doing things. इसको मैं ज़रा सफाई कर लूँ इसकी, क्योंकि ये ऑलमोस्ट बन गया है। गाजर और जो शिमला मिर्च है वो भी मैं इसमें शामिल कर रही हूँ ये, और अब इसमें डाल देंगे हम ये नूडल्स, यानी जो बॉईल किए मैं ऑब्वियसली उसको थोड़ा सा हमने पकाना है। इसमें थोड़ा सा मैं ऑयल डाल रही हूँ और कोई दो से चार टेबल स्पून। कॉल आप कर सकते हैं zero five one eight zero nine four five two one पे। और आज का सवाल है कि हाथ की हथेली में कितनी हड्डियां यानी बाउंस होता, बाउंस। हेलो अस्सलाम वालेकुम। थोड़ा सा आपने इसको ब्रेक कर लेना ये ऐसे, क्योंकि ये ज़ाहिर है लोग खाने में थोड़ा सा फिर वो हिचकिचाते हैं कि जी वो कांटे में आता नहीं है और ये वो, तो इसको थोड़ा सा हमने ब्रेक कर लेना है। वरना इसका एक तरीका होता है, कांटे को गोल गोल घुमाएं तो वो साथ में ही उसके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसे इसमें शामिल कर लें। इसकी जो कच्चापन है ना बॉयल होने के बाद वो ख़त्म हो जाएगा। इसमें भी हमने इसको थोड़ा सा सीज़न करना है, काली मिर्च, नमक और इसमें थोड़ा सा सोया सॉस, ताकि ये मैं पहले से डाल लूँ। एक टीस्पून सिरका इसमें डालेंगे ताकि ये बिल्कुल फीकी फीकी सी हैं अभी। हेलो अस्सलाम वालेकुम, चिली सॉस और साथ में सोया सॉस।
अस्सलाम जी।
वालेकुम सलाम, कौन बोल रहे हैं,
जी इमरान बोल रहा हूँ सोहावा से।
कहाँ से?
सोहावा से गुजर खान आगे।
सोहावा से। अच्छा अच्छा, सोहावा से। वेलकम ऑन द शो. नमक डालेंगे, काली मिर्च। जी कैसे हैं आप इमरान?
जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह।
और कुटी हुई लाल मिर्च। कैसे हैं, क्या कहना चाहेंगे?
क्या करना चाहूँगा, कोई नहीं आ रहा।
जी जी, क्या कहना चाहेंगे? जी
कहना ये कह रहा हूँ आज क्या पका रहे हैं आप?
आज चिकन चाउमीन बन रहा है, चिकन चाउमीन, और आपने फौरन निकाल लेना है इसको। जी जी बताएं। ओके नाज़रीन, ओ आई थिंक ये थोड़ा सा नॉन स्टिक नहीं था तो इसलिए मैंने इसको पहले से ही निकाल लिया। We need some non stick. अच्छा जी, अब हम चिकन को बना लेते हैं। Chicken is the most important. इसमें ये जो चिकन मैरिनेट थोड़ी सी मैंने की थी, कुटी हुई काली मिर्च डालनी थी, इसमें नमक डालना था, और ये थोड़ी सी आ, ये आ, कुटी हुई काली मिर्च और नमक और साथ में कुटा हुआ लाल मिर्च, और ये लहसुन अदरक का पेस्ट हम इसी में डाल देंगे और इसको अच्छी तरीके से इस तरीके से आपने इसको मैरिनेट कर लेना है, मज़ेदार सा। ऑयल गर्म हो गया, इसमें हम इसको अब शामिल कर देंगे और ढक्कन लगा देंगे ताकि ये बहुत जल्दी, छोटे छोटे पीस है, कीमा भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हेलो अस्सलाम वालेकुम।
हेलो अस्सलाम वालेकुम।
जी जी वालेकुम सलाम, क्या हाल है आपके? कौन बात कर रही हैं?
हेलो, आपकी क्या हाल है?
मैं ठीक ठाक। कौन बात कर रही हैं?
मैं नाज़िया बोल रही हूँ फूल नगर से।
कहाँ से?
फूल नगर से।
फूल नगर।
जी फूल नगर से।
ये किधर है फूल नगर? Very nice name.
ये इधर इधर है फूल नगर, लाहौर के पास।
किधर है, कहाँ पे?
लाहौर के पास।
अच्छा लाहौर के पास, माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त। सो कैसी हैं आप और नाम क्या था इनका?
जी
नाजिया।
नाज़िया।
नाजिया जी, नाजिया फर्स्ट टाइम कॉल कर रही हैं?
जी जी फर्स्ट टाइम कर रही हूँ। मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं, आप कैसी हैं?
बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, सब खैरियत है। आप सुनाइए, सब खैरियत है?
हाँ जी हम भी ठीक है। आपका शो बहुत अच्छा जा रहा है मिशी आपकी आप बहुत प्यारी लग रही है माशाल्लाह।
थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, thanks a lot. तो कुछ आपने ट्राई किया?
जी किया मैंने।
क्या ट्राई किया आपने? व्हाट व्हाट क्या क्या?
मैंने वो आपने उस दिन आलू पालक बनाया था, मैंने वो भी बनाया था।
अच्छा वो कैसा बना?
बहुत अच्छा बना था, बहुत मजे का बना था।
बहुत मज़े का बना था, चलो वेरी नाइस।
हाँ
आज आज यूजली आप नाजिया छुट्टी में क्या बनाती हैं?
जी
हैं? छुट्टियों में, छुट्टी वाले दिन क्या बनाती हैं? आपसे क्या, किस चीज़ की फरमाइश होती है?
जो भी घर वाले कर दे, बिरयानी कौरमा जो भी कर दे वो फिर हम बनाते हैं।
तो परसों का क्या ये चिकन ये आप बना, अगले आप मकरोनी बनाती हूँ, ठीक है, फूल नगर।
आप ही आप किसी दिन मैकरोनी बनाइएगा।
तो ये आप जो ये परसों के लिए आप ये बना सकती हैं ना नाजिया, जो मैं बना रही हूँ, है ना?
जी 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 मैं हाँ जी ज़रूर ट्राई करूँगी इंशाल्लाह मैं।
ज़रूर ट्राई करना आपने, ज़रूर ट्राई करना है।
हाँ जी।
बाकी और सब खैरियत है, ठीक ठाक है?
हाँ जी सब ठीक ठाक है। अभी आपका शो बहुत अच्छा है, हम सब बहुत शौक से देखते हैं।
अच्छा, आज के सवाल का जवाब बता दें।
जी
थैंक यू. आज के सवाल का जवाब बता दें।
क्या
हाथ की हथेली में कितनी हड्डियां होती हैं?
ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स
कितनी?
ट्वेंटी सिक्स.
छब्बीस हड्डियां। <laughs> Nazia, come on, this is not good. ना चलो आज सुन लेना, आज सुनना, प्रोग्राम पूरा देखना नाजिया। छब्बीस हड्डियां हाथ की हथेली में, तो फिर पूरी बॉडी में कितनी होंगी? हाय हाय हाय, हड्डियों से बने हुए होंगे हम। वैसे सबसे largest organ is the skin, यानी हमारी जो स्किन है, जिल्द जो है वो सबसे बड़ा ऑर्गन है बॉडी का। अब नाज़रीन इसको ज़रा साफ़ सुथराई के साथ, क्योंकि मैंने ये डालना है, तो I am very finicky बर्तनों के मामले में। लोग बर्तन जो है ना वो गीले रख देते हैं अंदर कबर्ड्स में, और फिर वहाँ पे ना माशाल्लाह से कॉकरोच की पूरी फैमिली पैदा हो जाती है। तो प्लीज़ खुश किया करें बर्तन, उसके बाद आप, और सिंक भी हमेशा खुश किया करें। हेलो अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो
अस्सलाम जी।
जी जी वालेकुम सलाम। कौन बोल रहे हैं?
क्या हाल है जी? जावेद बोल रहा हूँ वाह कैंट से।
जावेद फ्रॉम वाकेंड। जी जी जावेद, कैसे हैं? सब खैरियत है?
क्या हाल है जी? ठीक ठाक हैं, खैरियत है?
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया।
अच्छा, आपका प्रोग्राम तकरीबन डेली देखते हैं। मैं तो फर्स्ट टाइम पे ये फ़ोन मिला रहा हूँ, आपसे बात हो रही है।
अच्छा,
लग गया है फ़ोन, बस काफ़ी टाइम से ट्राई कर रहा हूँ।
थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया आपका।
तो आ, ये जो डिशेस बनाई है वहाँ बनती रहती है, हमारे मुंह में पानी आता रहता है। ये आ, इसका कुछ मुझे इलाज नहीं समझ आ रही।
इसका इलाज ये है कि आपके घर में जो भी देखे वो बना ले, ताकि वो आपका जो जायका है मुंह का वो एकदम से पूरा हो जाए।
अच्छा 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 अच्छा। वो इतना खूबसूरत तरीके से आप उसको बनाती हैं कि मैं क्या बताऊं भाई, वैसे ही ना पानी आना शुरू हो जाता है मुंह में।
नहीं नहीं, थैंक यू सो मच.
<laughs> हाँ,
आप भी देखें, जितनी लेडीज इस वक्त घरों में काम करती हैं वो सारी आ, आ, मेरे ख्याल दाद की मुस्तहिक हैं, क्योंकि हर कोई बहुत मेहनत से, कुकिंग आसान काम नहीं है और रोज़ करनी पड़े, मुश्किल काम है बिल्कुल।
सही सही। आपका ऐसी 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 है, मुश्किल काम है। बहुत अच्छा लगा आपका शो, आज मुलाकात भी टेलीफोन पे हो गई है।
Thank you, thank you ji, थैंक यू, बहुत शुक्रिया।
तो अल्लाह ताला खैर आफियत करे। बहुत अच्छा प्रोग्राम है, दिल बहुत खुश हुआ है कि चलो आज फ़ोन पे बात भी हो गई है।
Thank you,
तो ये आप एक सवाल आ रहा था स्क्रीन पे, तो इसमें हाथ की हथेली में तकरीबन 27 हड्डियां हैं मेरा ख्याल है।
thank you. जी जी, 27 हड्डियाँ हैं, ठीक है, ओके। 27 आपका जवाब नोट कर लिया है, इंशाल्लाह अब आपको पूरा प्रोग्राम देखना पड़ेगा। Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी प्यारी सी कॉल का। नाज़रीन ये देख लें, चिकन क्योंकि बहुत छोटी छोटे क्यूब्स हैं तो एकदम से बनती है। इसमें मैं चिली सॉस डाल रही हूँ दो टेबल स्पून भर के, एक टीस्पून जो है वो इसमें सिरका जाएगा। रिपीट टेलीकास्ट है ये इसमें, और एक टेबल स्पून इसमें ये जाएगा, क्योंकि जो नूडल्स है ना, जो चाउमीन के नूडल्स हैं वो बिल्कुल ब्लैंक हैं, ब्लैंड हैं। सो अब इसमें थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च और एक आधा कप के बराबर चिली गार्लिक सॉस। आपको मिर्चें पसंद नहीं तो आप केचप यूज़ कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये हमने इसमें शामिल कर दिया। इसमें थोड़ा सा मैं पानी शामिल कर रही हूँ ताकि जो बोल है, और एक चीज़, शक्कर या जो चीनी है ना वो पिंच बराबर डालें। हर चाइनीज़ में जो होता है ना उससे फ्लेवर बड़ा अच्छा आता है। ये ये हमने इसमें ये डाल दिया, और एक पिंच बराबर इसमें मैं डाल रही हूँ चीनी। एक कॉलर से बात कर लेते हैं, उसके बाद ये ऑलमोस्ट पक गया है सारा कुछ। अब इसको असेंबल करना है और डूंगे में निकालना है। ये चीनी हमने शामिल कर दी। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी, काली मिर्च हमने डाल दी आधी टीस्पून।
वालेकुम अस्सलाम।
वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? कौन बात कर रही हैं?
मैं अनुषे कराची से।
कौन?
अनुषे।
अनुशे,
जी।
कराची से। क्या हाल है अनुशे, ठीक ठाक है आप?
मैंने मैं ठीक हूँ। मैंने आपसे चिकन चाउमीन की फरमाइश की थी।
आपने की थी? ओ नो, ये तो मैं भूल गई। एक सेकंड ठहरो बेटा, मैं एक सेकंड, मैं अभी लिखती हूँ ना पुलिस आ जाएगी ना लिखा तो।
आपने मेरा नाम क्यों नहीं लिखा बोर्ड पे?
किधर गया चौक?
हम्म।
सॉरी,
मैंने सवाल का जवाब भी देना था।
ठहर जाओ बेटा, पहले मुझे सारे को मिटाना पड़ेगा। बताओ सवाल का जवाब दें पहले।
पाँच हड्डियाँ हैं।
पांच हड्डियां हैं,
जी।
पांच हड्डियां हैं अनुशे।
हम्म।
अच्छा अनुशे, आप बताएं किधर से कॉल कर रही हैं?
कराची।
कराची, ओके। ये मैं आपका नाम लिख के चिकन चाउ मिन और अनुशे
आपसे एक और बात भी करनी है।
करें करें,
मेरी छोटी बहन की बर्थडे थी तो आप उसको विश कर दें।
मैं अभी कर देती हूँ, एक सेकंड।
ज़ैनब फातिमा।
क्या नाम है?
ज़ैनब फातिमा।
ज़ैनब, ओके, ज़ैनब को मैं अभी करती हूँ। ये देखें, चिकन चाउमीन अनुशे फ्रॉम कराची, ये देखें, ये आपका नाम आ गया है, ये देखें, Watch it. है हमारे साथ अनुशे प्यारी सी। ए है, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, अल्लाह हाफिज़।
अच्छा जी, अनुशे की बहन जो है प्यारी सी जैनब, उनकी बर्थडे है। साथ में नाज़रीन मैं <laughs> ये भी कर रही होती हूँ। Okay, one two three, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Zainab, happy birthday to you, may you have many more, may you have many more, happy birthday dear Zainab, lots of love, have a great birthday. Anusha, ये देखें, ये देखिए अब इसकी खूबसूरती, इस चिकन की खूबसूरती देखिए। अब आपने फ़ौरन कुछ नहीं करना, इसके अंदर डाल देने हरियाली प्याज, यानी हरी प्याज, स्प्रिंग अनियंस, ये हमने शामिल कर दिए ताकि स्प्रिंग अनियंस की जो हरियाली है ना, प्लीज़ वो नहीं ख़राब होनी चाहिए। ये हो गया, इसको हमने सिर्फ फोल्ड किया एंड दैट्स इट, हमने इसमें शामिल कर दिया। ये लिया और ये हमने ये जो चिकन चाउमीन है इसके अंदर शामिल कर दिया। गैस ऑफ, और इसके अंदर अब मैं ये जो बाकी रिमेनिंग है ये डाल देते हैं। एक हमारे साथ कॉलर भी हैं, इसको फोल्ड करना है and ready to eat. Hello, अस्सलाम वालेकुम जी,
वालेकुम सलाम।
कौन बोल रही हैं?
मैं सदा नुमान बात कर रही हूँ लाहौर से।
कौन?
सदा नुमान।
सदा नुमान।
हाँ जी, माशाल्लाह आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है।
थैंक यू सदा, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत मज़ा आता है माशाल्लाह। और माशाल्लाह आपकी लुकिंग भी बहुत अच्छी है, आपकी dressing.
अच्छा, thank you, thank you, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया।
मैंने आपका जो आपने सवाल किया था उसका आंसर देना था।
हाँ प्लीज़ प्लीज़ दे।
ट्वेंटी सेवन होती हैं हड्डियाँ।
ट्वेंटी नाइन हड्डियाँ होती हैं,
ट्वेंटी सेवन।
ट्वेंटी सेवन हड्डियाँ होती हैं। ओके, आप पढ़ती हैं?
हाँ जी। नहीं, मैं हाउस वाइफ हूँ।
अच्छा, हाउस वाइफ, माशाल्लाह आपकी आवाज़ से तो बिल्कुल यंग प्यारी सी। वैसे यंग लोगों की आजकल अच्छा है, जल्दी टाइम से शादियाँ हो रही हैं, दिस इज़ वेरी गुड.
हाँ। हाँ जी, शादी मेरी जल्दी हो गई थी।
चलें, वेरी नाइस। अब
आप बहुत प्यारी लग रही हैं और मुझे हील्स के सैंडल चाहिए, जूते चाहिए।
चाहिए, अच्छा अगले हफ्ते के आप हमारे शोज देखना और लुकआउट में रहना, आपको जो सवाल का जवाब होगा फिर कुरानंदाजी होगी और क्या पता आपका नाम निकला है लाहौर से प्यारी सी सदा का।
ठीक है, पता नहीं कॉल मिलती कॉल मिलती है कि नहीं मिलती है अगले हफ्ते, आज तो पता नहीं बस।
ठीक है ना? नहीं, क्यों नहीं मिलेगी हमारी कॉल, इंशाल्लाह मिलेगी आपको, बस नियत बांध लेना और कॉल करना, ठीक है? थैंक यू सो मच नाज़रीन। उफ, the task is done, here you are, तारा। हमारी आज की रेसिपी अनुशे फ्रॉम कराची ने, ये देखें। अब इसको आपने ये लिया, इसको थोड़ा सा ये जो कांटा है ना इसको आपने गोल गोल घुमाया, इस तरह घुमाएंगे घुमाएंगे ना, ये ये किया, इसके बाद ये देखें रेडी टू ईट।
हम्म। उफ Mishi Khan, I love you. हो गया नाज़रीन, ये देखें खूबसूरती देखें ज़रा इसकी। और हमारा आज की रेसिपी रेसिपी जो है वो बन चुकी है। It is mind blowing. ज़रूर बनाइए, सिंपल रखें, ज़्यादा देखें कितना अगर चीज़ें कटी हुई हों, ये देखें इट इज़ सुपर यमी। ये आपके एटलीस्ट आठ से नौ लोग ये संडे को आप बना सकते हैं, क्योंकि आज इस हफ्ते का लास्ट शो है, अगले हफ्ते मेरी आपसे मुलाकात होगी। थोड़ा सा इसमें काली मिर्च डाल देते हैं, ये लें ऊपर से, एंड वाला टाटा, इट्स रेडी। ज़रूर ट्राई करें। रिपीट में जो है आ, हमारा शो जो है कल सुबह सवा नौ बजे, मतलब बैठने का टाइम है, सवा साढ़े नौ शुरू होता है, और शाम को सवा चार बजे आएगा। ज़बरदस्त सा आज रेसिपी थी। Anushe, thank you for helping me out. और नाज़रीन अब हमने गाना सुनना है तमाशा बाय सजाद अली। ब्रेक पे जाएंगे, उसके बाद हमारे साथ आज बड़े मायानाज अदाकार हैं Latif Sheikh साहब। सो स्टे ट्यून्ड, आपने कहीं नहीं जाना। जी नाज़रीन वापस आ चुके हैं और आज के जो खूबसूरत प्यारे मेहमान हैं जिनसे मेरी मुलाकात हुई थी 2010 में इस्लामाबाद में, और इनका प्रोडक्शन हाउस है, और साथ में इन्होंने फिल्म, टीवी, मुख्तलिफ जो मीडियम्स हैं उनमें बड़ा ज़बरदस्त काम किया। आज ये वक्त निकाल के हमारे शो में तशरीफ़ लाए हैं। सो आज खूब बातें करेंगे पास्ट की, प्रेजेंट की, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। सो बहुत ही अमेजिंग टैलेंटेड से Latif Sheikh साहब, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
कैसे हैं आप सर? ठीक ठाक हैं? खैरियत से?
मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाइए।
बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आपने याद दिलाया कि 2010, देखिए 10 11 इयर्स गुजर गए, पता ही नहीं चला।
जी जी, एक्चुअली आप भी मसरूफ़ रही हैं।
जी जी।
और मैं फिर एक इदारा था नेशनल हाईवे अथॉरिटी, उसमें मीडिया ऑफिसर के तौर पे वो सिलसिला चलता रहा। तो अभी कोई दो साल हुए हैं मैं वहाँ से रिटायर हो गया।
अच्छा अच्छा अच्छा, ओके,
जी हाँ, यानी कि पूरा टाइम मैंने अ, सरकार को दिया और वहाँ रहते हुए भी समझिए कि यही काम हम करते रहे।
अच्छा माशाल्लाह। जी।
डॉक्यूमेंट्रीज़ के ऊपर बड़ा मतलब वर्क किया और मीडिया देख रहे थे। तो अब क्योंकि जब मैं आज़ाद हो गया, मैं रिटायरमेंट को ये कहूँगा कि मैं आज़ाद हो गया।
हाँ शुक्र है।
<laughs> अट्ठाईस साल का अरसा बहुत होता है।
<laughs> बहुत होता है बिल्कुल।
तो जब मैं यहाँ नहीं आया था मुलाजमत में, तो उस वक्त मैं शोबिज़ में भरपूर तरीके से काम किया।
काम बल्कि let's take everyone back in time, जब इन्होंने फिल्मों में और ड्रामों में काम किया तो सबसे पहले चल के इनकी फिल्मों की जो मुख्तलिफ झलकियाँ हैं, जो फिल्में इन्होंने की Latif Sheikh साहब ने, वो चल के देखते हैं और उसके बाद वापस आते हैं। जन्नत में जगह दे फरीद नवाज़ बलोच साहब जो कि यासिर नवाज़ के वालिद, अल्लाह उन, उनको जन्नत में जगह दे, वो उनके साथ भी मैंने भी काम किया और आपने माशाल्लाह उनके साहबजादे का किरदार अदा किया।
जी हाँ, जी हाँ, ये जागीरदार का बेटा होता हूँ, उसमें वो अपाहज दिखाया है और वो कहानी के एतबार से था करेक्टर।
हम्म
तो ये करेक्टर पहले अयाज़ नाइक को दिया गया और उसने इनकार कर दिया था वो, क्योंकि बाबरा शरीफ साहिबा भी थी उसमें, तो उन्होंने कहा मैं उनका भाई नहीं बन सकता।
हम्म हम्म। हाँ, क्योंकि उनका आई थिंक रोमांटिक पेयर उस ज़माने में था, राइट।
जी हाँ, रोमांटिक वो इन थे, फैसल हो गए और ये अयाज़।
हाँ। हम्म।
तो वो फिर मैं क्योंकि कैमरे के पीछे फिल्म इंडस्ट्री में मैं शबाब प्रोडक्शन में था, तो शबाब स्टूडियो में मेरी ड्यूटीज़ होती थी, तो कैमरे के पीछे तो बड़े अच्छे लोगों के साथ काम किया।
जी। हम्म। पीछे
मेरे जो सीनियर्स थे माशाल्लाह बहुत बड़े नाम थे उनके। तो वो फिर ऑफ़र आई तो इकबाल रिजवी साहब ने मुझे बुलाया स्पेशली।
हम्म।
तो एक वाक़या भी हो गया था। ये फरीद नवाज़ बलोच साहब जो हैं मरहूम, मेरे भाइयों की तरह थे, मेरे दोस्त भी थे, जी हाँ।
हम्म। बहुत अच्छे इंसान थे, बहुत प्यारे।
और हमारा एक ग्रुप होता था हैदराबाद का, फरीद नवाज़ बलोच, मंजूर कुरैशी साहब और यार मोहम्मद शाह जो है मटियारी से आ जाते थे, तो हम मिल के कराची जाया करते थे।
हम्म। मंजूर कुरैशी साहब, बिल्कुल। अच्छा, सॉरी आपकी बात करके, मोहम्मद बख्श समेजो साहब अल्लाह उनको जन्नत, जो बहुत ही मायानाज़ सिंधी प्रोड्यूसर थे।
जी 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 हाँ जी हाँ, फैज़ मोहम्मद बुग्यो साहब थे उस दौर में।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, मोहम्मद बख्श समेजो साहब उस वक्त अप्रेंटिसशिप में थे।
हम्म।
जब हम जाके वहाँ पे एक्ट करते थे तो नाटक सबा मिशी खान वहाँ पे एक सीरीज चलती थी ना सिंधी ड्रामों की, नाटक रंग, जी हाँ जी हाँ, नाटक सभा।
जी जी जी। हम्म बिल्कुल। नाटक रंग भी था बाद में, फिर नाटक सभा, राइट, पहले था।
तो वो फिर मुख्तलिफ प्रोड्यूसर्स किया करते थे उसको, किसी को चार ड्रामे दे दिया करते थे, कहानियाँ होती थी और वो इस तरह से।
हम्म। राइट राइट।
तो वो फिर हम मंजूर कुरैशी साहब हमें बुक किया करते थे। अच्छा, ये वो दौर था कि बाहर जो है ना, जो मिलने वाले लोग आते थे वो जनाब अली लाइन लगी होती थी <laughs> और पासिस के लिए भी हमें लाइन में खड़ा होना पड़ता था, क्योंकि वो मैनर्स और एटिकेट ऐसे थे पीटीवी कराची के कि जब तक अंदर से टेलीफोन की कॉल नहीं आएगी हाँ भाई, या पासिस आते थे, एक लिस्ट होती थी, उसमें फिर हमारी एंट्री होती थी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। खड़ा होना पड़ता था। हम्म हम्म हम्म।
तो
सोचे ना कितना वो एक मुश्किल दौर था।
जी हाँ, बहुत मुश्किल मुश्किल दौर था।
बिल्कुल।
अच्छा, उसी ज़माने में अरशद महमूद जो सिंगर बने, फिर एक्टिंग भी की उन्होंने, वो भी हमारे साथ हुआ करते थे।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
माजिद जहांगीर, लतीफ़ मुन्नो, लतीफ़ मुन्ना जो थे, तो सारे जितने भी उस वक्त के जो एक्टर्स थे उनके साथ एक अच्छा ताल्लुकात था और प्यार मोहब्बत से हम रहा करते थे।
माजिद जहांगीर, बिल्कुल। हाँ,
और हमें अगर एक लाइन मिलती थी तो हम सबको मुबारकबाद देते थे <laughs> मतलब कि सब मुबारकबाद देते थे कि भाई यार आपको काम मिल गया।
ये बात है।
तो उस वक्त ज़ाहिर है मतलब मीडिया इतना ओपन नहीं था और सिर्फ पीटीवी कॉरपोरेशन थी।
बिल्कुल।
तो पीटीवी ने हमें बड़ा सहारा दिया, हमें
सहारा भी दिया। और देखिए जो आप मैनर्स और एटिकेट्स और जो तरीक़ाकार है, अदब लिहाज, वो भी बहुत एक ट्रेनिंग का हिस्सा है।
जी जी हाँ जी हाँ जी, वो अपने सीनियर्स की बहुत इज्जत किया करते थे और सीखते थे।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
मतलब ये नहीं था कि आजकल तो I am sorry कि मतलब हो ये रहा है कि वो डायरेक्टर बेचारा पिछली सीट पे होता है, अगली सीट पे एक्टर होता है जो <laughs> हाँ अच्छा जी मैं वो यानी कि सवाल ऐसे शुरू कर देता है कि वो पूरी टीम को कंफ्यूज कर देता है।
हम्म। हाँ, वो कहता है अच्छा मैं ये नहीं करूँगा ये करूँगा। हाँ। हम्म।
ये दौर आज का चल रहा है, जबकि हमारे नज़दीक ये दौर सही नहीं है।
बिल्कुल
मतलब ठीक है, डिस्कस करें आप, करेक्टर डिस्कस हो गया है तो अब सेट के ऊपर आप आके कह रहे हैं कि जी मैं तो इसको ऐसे करूंगा, जबकि डायरेक्टर जो होता है ना वो स्क्रिप्ट उसके पास होता है, वो उसको स्टडी करता है, वो राइटर के साथ बैठ के अपनी केमिस्ट्री मिलाता है और ना जाने कैसी कैसी बातें वो डिस्कस करके उसको फाइनल करते हैं।
बिल्कुल। हम्म। फाइनल करता है बिल्कुल।
अब आर्टिस्ट का काम ये होता है कि वो जाके परफॉर्म करे बस उस करेक्टर को। वो होता ये है कि वो डायरेक्टर भी बन जाता है, अच्छा वो कैमरामैन भी बन जाता है कि मेरा शॉट जो है ना वो यहाँ से लें तो अच्छा मेरा मिड ले लें, अच्छा मेरा, भाई ये सारा डायरेक्शन के ज़मरे में आता है और आप अपनी परफॉर्मेंस के ऊपर जोर दें।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
अब हैं अभी सीनियर हमारे मोस्ट डायरेक्टर हैं जो कि आर्टिस्टों से काम लेते हैं, जैसा करेक्टर लिखा जाता है उसी हिसाब से उनसे वो ले रहे होते हैं, वरना वो उनके ड्रामों में काम नहीं कर सकते।
लेते हैं, काम नहीं कर सकते बिल्कुल। अभी भी वो एक डिसिप्लिन है।
हाँ जी हाँ
Because अच्छा ये मुझे बताएं लतीफ़ साहब कि आपने फिल्मों में काम किया, बल्कि इसमें एक वो फैसल के साथ भी आपका है, वो अपने फैसल रहमान के साथ जो कि उस टाइम में अपने पीक पे हीरो थे।
जी जी हाँ जी, फैसल रहमान,
तो ये कौन सी फिल्म थी?
जी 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 बिल्कुल।
ये जावेद फाजिल साहब की
ये जावेद फाजिल साहब की नाराज़ फिल्म थी।
नाराज फिल्म, ओके।
अच्छा इसमें भी वो जो करेक्टर मैंने किया है इसमें <laughs> फैसल ने मुझे बहुत मारा, वो करेक्टर ही ऐसा था, पी, पीटना ही था मुझे।
आपने कहा मुझे पीटा बहुत है। <laughs> बिल हम्म। हाँ बिल्कुल।
तो तौकीर नासिर जो थे ना इसमें ऑलरेडी जावेद फाजिल साहब ने लिया था।
अच्छा, तौकीर नासिर थे। अच्छा, ओके ओके ओके।
एक दिन पहले उन्होंने जावेद फाजिल साहब को इनकार कर दिया, बोले वो मैं ये मतलब, तो वो हमारी मुलाकातें रहती थी। तो मुझे जावेद फाजिल साहब मिले एवरन्यू स्टूडियो में। मैं 11 साल फिल्म इंडस्ट्री में भी, जो मैंने आपको बताया, तो उन्होंने कहा कि यार लतीफ़ कल तुम्हारी रिकॉर्डिंग है तो तुम यहाँ आ जाना, इतने बजे पहुँच जाओ।
अच्छा अच्छा, जी जी बिल्कुल। हम्म।
मैंने कहा जी, बोले वो कोई मसला नहीं है, वो सब हो जाएगा। मैंने कहा ठीक है जी। अच्छा अब क्योंकि एक हमारे सीनियर डायरेक्टर और हम रोज़ाना हमारी मुलाकातें होती थी, सलाम दुआ रहती थी, तो अगले दिन मैं पहुंच गया। तो हम चिड़ियाघर चले गए, जो लाहौर का चिड़ियाघर, वहाँ पे जाके मुझे पता चला कि आज मैंने पिटना है।
हम्म। <laughs> अच्छा, आपको विलन बना दिया।
<laughs> खूब खूब मारना है।
हाँ।
तो मैंने जावेद साहब से कहा, मैंने कहा ये पिटने के लिए मुझे बुलाया। बोले बस खामोश रहो, जैसा मैं तुम्हें कहूँगा वैसा तुमने करना है। मैंने कहा ठीक है।
हम्म।
तो वो बस इमरजेंसी समझ लें या जो भी है, तो वो फिर मैंने किया और वो सब ने बड़ी दाद दी कि भाई मतलब बहुत अच्छा हुआ है।
हम्म।
आरफा सिद्दीकी जो हैं उसमें थी, तो जी हाँ, आरफा आरफा के साथ मैंने एक फ़िल्म और भी की थी, शाहज़मान।
जी जी, वो भी थी उस फिल्म में। शाहजमान, अच्छा।
जी हाँ, वो ये मंडी बहाउद्दीन के जो पहाड़ थे, वो पंजाबी फ़िल्म थी, असलम डार साहब की।
असलम राज। नाज़रीन, ये वो फिल्मों के नाम, ये लोगों के नाम है जो कि उस टाइम में जो फिल्म इंडस्ट्री थी उसमें इन होते थे।
तो जी जी
बल्कि अब Drama के हवाले से मैं चाहूँगी कि इनकी जो शोरील है ड्रामे के हवाले से वो भी चल के देखते हैं, उसके बाद वापस आते हैं। ओह वंडरफुल, ज़बरदस्त।
<laughs>
ये आपने मेरी भी पुरानी याद जगा दी। ख़याम सरहदी साहब, उनके साथ मैंने दो तीन लाहौर प्रोडक्शन किए थे।
जी नहीं, माशाल्लाह, आप आपने बहुत अच्छे अच्छे रोल किए हैं।
अम, शरबती नाम था उस प्ले का।
जी जी जी।
So what a wonderful human being.
हाँ
ये भी नहीं है अब हम में, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे।
जी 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 हाँ।
अच्छा, ये जो लास्ट सीन्स में देखे थे, ये लेटेस्ट प्ले है अभी कोई?
जी हाँ, ये इसमें वही है कि काफ़ी अरसे के बाद तो इमरान काज़मी, वो शायान मेरा बेटा जो है उसके दोस्त हैं, तो उन्होंने कहा कि अंकल वो एक करेक्टर है, आपने वो करना है।
हम्म। जी जी हाँ।
अब वो करेक्टर बाकायदा, अच्छा ये रोज़ों में रिकॉर्डिंग हुई थी, ये जो यानी कि दो साल हो गए हैं इसको भी।
अच्छा, ओके ओके। जी जी।
तो मैंने कहा जी बिल्कुल मैं करूँगा। वो फिर किया तो माशाल्लाह मतलब अच्छी टीम थी।
हम्म हम्म हम्म।
इलियास कश्मीरी डायरेक्टर भी थे उसके, यानी कि कैमरामैन भी थे, और स्क्रिप्ट बहुत अच्छा था। और इसमें बस सिर्फ एक बात मैं ये कहूँगा कि ड्रैग काफ़ी था स्क्रिप्ट के अंदर।
अच्छा, ये आ, मेरे ख्याल में अब काफ़ी सारे प्लेज इसलिए भी थोड़े से नहीं पसंद किए जाते क्योंकि अगर वो तेरह एपिसोड के होते हैं तो उनको ड्रैग करके छब्बीस कर दिया जाता है, तो उससे लोग बोर हो जाते हैं।
जी जी हाँ, जी हाँ, बोर हो जाते हैं, हाँ हाँ जी।
They can't, मतलब किसी के पास टाइम नहीं कि वो हर हफ्ते बैठ के देखे।
अच्छा, इसमें एक इतनी ज़बरदस्त हमें चांस था कि यहाँ से चार ड्रामे रिकॉर्ड होके जा रहे हैं और वो ऑन एयर जा रहे हैं।
अच्छा, हाँ, पीटीवी में होता था, बिल्कुल बिल्कुल।
जैसे कि हमारे आपके ज़माने में जो है ना वो होता था कि अगले हफ्ते जो Drama रिकॉर्ड हो रहा है और उससे चल चलना है, वो देखिए कैसा टीम वर्क होता था।
और अगले हफ्ते किस चलनी होती थी, बिल्कुल। और आपको पता है साढ़े तेरह एपिसोड के लिए अ, मुझे याद है साढ़े तीन महीने हम लोगों के बुकड होते थे।
जी जी हाँ, बुकड होते थे बिल्कुल।
अब ये दस दिन में काम खत्म।
हाँ, तो वो बात वही आ जाती है कि इसको लपेटा जा रहा है बस, मतलब कि बस जल्दी करो जल्दी करो।
हम्म, सही कह रहे हैं।
लेकिन अच्छा काम भी हो रहा है।
अच्छा काम, वो ज़ाहिर है it's a balance.
अ, जी हाँ।
अच्छा, इसमें एक आपका सीन था मरीना खान के साथ, जो कि मेरी बड़ी प्यारी दोस्त, और उनके साथ मेरा बड़ा अच्छा कराची में you know कुचू और मरीना, उनके साथ मैंने कुकिंग शो भी किया था।
जी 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 ji जी हाँ जी जी जी
सो, वो वाला इस्लामाबाद में शूट हुआ था, I think ये प्राइवेट चैनल का सेकंड पड़ोसी
जी। ये सेकंड था जी हाँ, एन टी एम।
एन टी एम।
जी हाँ, तो ये हसीना बाजी, हसीना मोइन साहिबा तो मरहूम हो गई बेचारी।
हम्म
तो हसीना आपा के साथ, अच्छा मेरा इसमें भी ऑडिशन हुआ था।
अच्छा, ओके।
जी हाँ, अली एजाज साहब, उन्होंने रिकमेंडेशन मेरी दी थी।
हम्म
तो ऑडिशन, अभी इंटरव्यू, टेस्ट इंटरव्यू जो थे वो हम गए, तो यहाँ पे हसीना बाजी बैठी हुई थी, राना शेख,
हम्म राना शेख का ही प्रोडक्शन थी है।
जी हाँ, मरीना भी बैठी हुई थी और खालिदा रियासत और जो भी यानी कि एक दो आर्टिस्ट और थे वो भी वहाँ मौजूद थे।
हम्म
तो जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ा तो उन्होंने कहा कि आप ऐसा करें कि इसको रिवाइज़ कर लें, अब आपने इस करेक्टर को बनाना है, यानी कि कि इसकी जो परफॉर्मेंस है आप इसको कैसे इजीली कर सकेंगे, तो ये थोड़ा सा आप वर्क करके फिर आप आइए।
हम्म फिर आप आई।
अच्छा, वो करेक्टर उन्होंने बताया कि ये पढ़ा लिखा नहीं है, इसका मतलब पैसा बहुत है और इसने बिल्डिंगें खड़ी की हैं और कारोबार इसका बहुत वसी है, इसको खुद नहीं पता कि इसके अकाउंट में कितना पैसा है, तो सोने की चेनें और ये वो सारा, ये सारी डेवलपमेंट जो है वो मैंने उस करेक्टर को डेवलप करने में, अब मैं चला गया अली एजाज साहब के पास, शाहजी मतलब, तो उनके साथ फिल्म इंडस्ट्री में बड़ा साथ रहा हमारा।
हम्म हम्म
तो मैंने कहा सर आप मुझे कोई टिप दें इसके, मैं, मैं इसका मतलब कैसे इसको ढालूं इसमें। उन्होंने कहा आप है ना इसको ऐसा करें कि फैसलाबाद के आप सरमाएदार हैं और हर बात करते हुए आप हंसकर ये मतलब आपने परफॉर्म करना है और अपनी हंसी को भी कंट्रोल रखना है और पढ़ा हुआ तो बंदा ये है ही नहीं जैसा कि स्क्रिप्ट कह रहा है, शो हटाए।
हम्म हम्म मतलब वो शोखा टाइप, शोखा टाइप।
जी हाँ, तो जी जी
अच्छा सॉरी, इधर से ही बात स्टार्ट करें, एक हमारे साथ कॉलर भी हैं, मैं चाहूँगी उनको भी हम इन्वॉल्व करते हैं।
राइट, जी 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 बिल्कुल, प्लीज़ प्लीज़
सो सॉरी, कता कलामी की माफ़ी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, आवाज़ ही नहीं आ रही इधर तो। ओके सॉरी, कॉल ड्रॉप हो गई अपेरेंटली। एक क्विक सा कमर्शियल ब्रेक है नाज़रीन, उसका वापस आते हैं। Latif Sheikh की बात, Latif Sheikh साहब की बात <laughs> वहीं से स्टार्ट करेंगे जहाँ से आपने छोड़ी है। नाज़रीन वेलकम बैक, वापस आ चुके हैं, हमारे साथ मौजूद हैं amazing TV and film actor Latif Sheikh साहब, एंड बैक इन टाइम की बातें हो रही हैं। आप अब अपना किस्सा बता रहे थे, I am sorry मुझे वो कॉल की वजह से लेना पड़ा, तो वहीं से आप स्टार्ट कर लें कहानी।
ji हाँ जी, नो उसमें हुआ ये कि जब मैं अली एजाज साहब के पास गया तो शाह साहब ने मुझे कोई टिप दी, वही जो मैंने आपको बताया, तो वो फिर मैं जाके वहाँ बैठ गया।
हम्म
अब उन्होंने मुझे टिप ये दी थी कि जहाँ जहाँ पे भी जी लग सकता है, हैं जी, हाँ नहीं जी, ये क्या कह रही हैं जी, तो वो जो डायलॉग थे वो मैंने उसमें उन्होंने उन्होंने कहा एक तो ये जी लगा दें, दूसरा आपने हंसते हुए ये बात करनी है, क्योंकि रिश्ता,
हैं जी, हाँ ओके। अब आप ज़रा करें, मैं समझ मैं मरीना खान हूँ, आप करें फिर से मेरे से बात।
हाँ तो मरीना खान का नाम था रोशन आरा,
रोशन, हाँ वो पड़ोसी पड़ोसी में, ओके।
जी हाँ, तो वो उनकी एक बड़ी बहन थी जो मतलब मेरा रिश्ता वो मतलब लेकर जाती हैं और वो फिर उसको रिफ्यूज़ कर देती हैं।
हम्म हम्म
तो मेरी जब उनके साथ मुलाकात हुई, मरीना यानी कि आमना सामना हुआ, तो अब मैं उनको बैठ के यूँ देख रहा हूँ, तो वो देख रहा हूँ तो वो चाय बना रही थी, जैसे कि ये चाय अभी आई है, तो वो चाय बना रही थी, तो चाय बनाते बनाते मुझे देख के कहती हैं कि आप किस लिए आए हैं आप यहाँ पे?
हम्म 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 हम्म
मैंने कहा जी आपकी बहन ने नहीं बताया?
हम्म।
बोले नहीं। हो जी मैं मैं जी आपसे शादी करना चाहता हूँ जी।
अच्छा, मैं जी, हाँ जी, ओके।
तो हाँ ये अब वो मैं जी हाँ जी वो ओवर भी ना लगे, और उसको वो फिर मैंने अपनी टाइमिंग बना के, क्योंकि ये मैंने अपने बड़ों से सीखी, अपनी सीनियर्स जो भी, जो यानी कि डायरेक्शन, जी हाँ पूरी full,
हम्म हम्म। खुद ही टाइमिंग बनाई आप। नहीं, that was seem like a very, वो कहते हैं ना, फन लविंग टाइप।
जी जी हाँ।
अब ये क्या, क्योंकि आपकी रिटायरमेंट हो गई है तो अपेरेंटली अब आप फुल टाइम शो बिजनेस को देंगे।
जी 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 बिल्कुल
इस्लामाबाद में भी अब काफ़ी प्रोडक्शंस बन रही हैं, फिल्में, ड्रामाज, एक्स वाई जेड।
जी। मिशी जी बन तो रही हैं, लेकिन I am not satisfied. वजह यह है कि देखिए अब एक चैनल है, वहाँ पे ख़वातीन का एक लश्कर चल रहा है। लश्कर मैं इसलिए कह रहा हूँ, और आप देखिए ना मैं आपसे बातचीत कर रहा हूँ, आप भी तो खातून हैं ना, और माशाल्लाह आपने ज़बरदस्त काम किया हुआ है।
जी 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 जी
आपके करेक्टर आज तक जो है हमारी ख़वातीन के अंदर बड़ा, लेकिन उनके पीछे राइटर होता था।
जी जी।
मैं सही कह रहा हूँ?
मेरा इसीलिए मैं सोचती हूँ कि पिछला काम इंसान ख़राब ना करे बुरा काम करके, कि पहले आपको सराह रहे हैं और बाद में आपको गालियाँ पड़ रही हों, वो वाली बात।
हाँ जी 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 हाँ। अब जैसा कि तलाक तलाक तलाक, ये यानी कि मेरे कान जो, क्योंकि मैं तो हर चैनल को देखता हूँ।
सॉरी करें। हम्म। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स, फिर मतलब एक रिश्तों में गलाजत भी फैला दी है बहुत ज़्यादा।
जी हाँ। अच्छा गलाज़त। अच्छा हमारा कल्चर जो है, हमारे पाकिस्तान का जो कल्चर है वो कुछ और है।
हम्म।
मतलब अब देखिए ना, वो पंजाबी फिल्मों का जो है ना, किसी ज़माने में बहुत अच्छा, यानी कि वो उछल कूद जो थी वो बहुत कम थी, और फिर एक दौर ऐसा आया कि उसमें पग शग आ गई, और पगड़ी संभाल जट्टा, और ये गैरत इज्जत, और मतलब ये सारी चीज़ें, और फिर गांव का एक माहौल होता है।
दौर दौरा। हम्म हम्म। हसीना 420।
अब फिर ये आ गया कि जी हसीना 420, तो फिर फिर गानों में बेहयाई आ गई।
जी बिल्कुल।
तो अच्छा वो गाने फिर ऐसे लोगों से लिखवाए गए। मुझे तो ऐसे लगता है कि I am sorry कि मतलब उस दौर की हुकूमत या उस दौर के लोग जो हैं ये चाहते थे कि ये बदतमीज़ियाँ और ये जो मतलब इसको आप वो कह लें कि बेहयाई जो है।
नहीं, मुझे लगता है कि हमारी जो फिल्मों की जो जो एक क्राइटेरिया था,
जी जी,
उसने जो वो पौध उस वक्त छोटे से बड़ी हो रही थी, उसके जहनों पे बड़ा एक गलत तासुर दिया।
जी जी,
चाहे वो पंजाबी फिल्में थीं बहुत सारी जो कि ज़रा ऑफ किस्म की थी, हसीना 420, और उसमें ज़ूमा ने डायलॉग्स भी थे, फिर इनकी ड्रेसिंग, फिर पश्तो फिल्मों ने भी बड़ा इस पे काम किया।
जी हाँ, जी जी, जी जी हाँ, जी जी, मैं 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 अब आप मैं उस जी
मगर I am shocked नाजरीन, मैंने अभी यूट्यूब पे अगर आप जाके वो गाने देखें, अल्लाह माफ़ कर दे कि मतलब <laughs> मतलब आप अंदाज़ा ही नहीं लगा सकते।
अच्छा, मैं मैं इसी बात को आप मैं आपकी बात को ही आगे बढ़ाता हूँ।
जी, वल्गैरिटी फैलाने में।
आगा जी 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 आगा जी गुल साहब जो है ना, एवन्यू स्टूडियो के मालिक थे, मैं वहीं था।
जी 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 जी।
और शबाब स्टूडियो में आउटडोर सारी डे में सारी आउटडोर वहीं होती थी।
हम्म
तो अब आगा जी गुल साहब के ड्राइवर वो पश्तो फिल्म बना रहे हैं।
हम्म
अब मुझे ये बताइए।
हेलो।
<coughs> माफ़ कीजिएगा। हेलो अस्सलाम, सॉरी <laughs> Latif Sheikh साहब, अस्सलाम वालेकुम।
जी जी जी,
वालेकुम सलाम, कैसी हैं मिशी खान?
मैं ठीक ठाक, कैसी हैं आप, खैरियत से हैं?
जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ठीक ठाक हूँ, आपकी दुआएं।
जी जी, फरमाइए, क्या कहना चाहेंगी?
आ, मेरा नाम साइमा खान है मिशी खान, और मैं आर्टिस्ट हूँ पिंडी से।
अच्छा, ओके, थैंक यू, बहुत शुक्रिया। Latif Sheikh साहब हमारे साथ मौजूद हैं, आप बात करना चाहेंगी?
जी Latif Sheikh साहब तो अभी मैंने देखा लाइव और यकीन माने बहुत अच्छा लगा। और Latif Sheikh साहब अस्सलाम वालेकुम, मैं आई थी आपसे मुलाकात भी थी
वालेकुम सलाम।
साइमा,
अरशद खान के साथ, और
वालेकुम सलाम। जी आप आप कैसी हैं?
शायद पहचाना आपने?
ठीक हैं आप?
जी जी मैं ठीक हूँ, आप सुनाएं कैसे हैं, आपकी तबीयत कैसी है?
जी बिल्कुल ठीक ठाक, फर्स्ट क्लास।
यकीन माने बेहद खुशी हुई जब आप बीमार थे तो यकीन माने बहुत हो रहा था कि माशाअल्लाह से हमारा इतना हंसता मुस्कुराता चमकता हुआ सितारा, लेकिन यकीन माने आज आपको लाइव देखा और बहुत अच्छा लग रहा है।
जी बहुत शुक लेकिन
और माशाअल्लाह माशाअल्लाह से प्रोग्राम भी बहुत अच्छा आपका जा रहा है।
बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू वेरी मच. बस साइमा जी अब कुछ काम शुरू करने लगे हैं, तो फिर आपसे तो मेरा प्रॉमिस भी है, तो इंशाल्लाह मतलब उसको हम पूरा करेंगे।
जी
और शॉर्ट फिल्म्स का अब फरवरी में शुरू हो जाएगा, तो जी हाँ प्रोडक्शंस करेंगे और आप हमारी टीम का हिस्सा भी हैं, तो इंशाल्लाह बहुत जल्दी।
इंशाअल्लाह।
Thank you so much Saima, बहुत शुक्रिया आपकी प्यारी सी कॉल का। अच्छा Latif Sheikh साहब, खाने पीने का शौक है आपको?
जी बहुत ज़्यादा,
देखिए फिर फिट कैसे रखा हुआ है अपने आप को?
बस थोड़ा थोड़ा खाता हूँ।
ये थोड़ा थोड़ा खाओ, थोड़ा थोड़ा फेंको, मजा आएगा।
<laughs>
मैं ला रही हूँ आपके लिए, बड़ा अच्छा चाउमीन है। मैंने कहा आपने टीराई मार रही है, बल्कि आप ज़रा आ जाएं इधर ही, हमारा आप किचन देख सकते हैं।
जी जी ज़बरदस्त। अच्छा मैं आ जाता, हाँ हाँ मैं बिल्कुल।
It is full of love and devotion.
जिसमें गुलदाद भाई की प्यार और खिदमत वो आ रहा है ना, ये देखे आए, ये मैं आपको देती हूँ अभी, फिर हमने खाना भी है इसको।
बनाया तो ज़बरदस्त है। अच्छा, वो नज़र नज़र जो आता है ना, ओ हो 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 जी जी प्लीज़। अच्छा इसमें जी
अच्छा स्क्रीन पे ये बताएं, जब भी Drama हम करते थे एक डोंगा होता था जिस पे ढकना होता था, जिसमें सिर्फ बिरयानी होती थी।
हाँ
और अब डाइनिंग टेबल का सीन है ना, तो उसमें सारे बैठे ये कांटे से नहीं नहीं अभी ना दे, टेक में करेंगे। अच्छा फिर वो एक टेक अगर नहीं सही हुई, दूसरी टेक नहीं हुई, भाई इतनी भूख लग रही होती थी नाज़रीन कि मेरा दिल चाह रहा डोंगे में ही घुस जाओ।
जी नहीं, उसका उसका हल पता है क्या है?
वो कहते नहीं अभी नहीं, ठहर जाए।
हाँ हाँ नहीं, हम क्या करते थे प्रोडक्शंस के अंदर, मेरा ये बड़ा एक्सपीरियंस रहा है।
हाँ बताएं। हम्म हम्म हम्म
तो वो ज़फ़र शबाब साहब की जो फिल्में होती थी उसमें वो सबसे पहले, जी हाँ, उनके एसोसिएट डायरेक्टर जो थे ना, चाचा अशरफ अली, सब जानते हैं फिल्म इंडस्ट्री से ना, तो वो उन्होंने ये एक तरीका निकाला था।
जी जी सॉरी जी जी बताएं ज़फ़र साहब। जी जी हम्म हम्म क्या?
वो जनाब वो होता है ना मिट्टी का तेल,
हाँ आय अल्लाह, वो बिरयानी में डाल देते थे
वो केक पे भी, खाने पे भी, और जनाब अली हर चीज़ पे वो डाल दिया करते थे। अच्छा, उसको सबको पता होता था कि ये खाया नहीं जा सकता, इसलिए फिर उसको जो है ना कोई हाथ नहीं लगाता था।
मतलब नाज़रीन हमारी शोबिज़ की मेंटालिटी अब आपने देखी है, अल्लाह माफ़ करे भाई, एक बिरयानी जहाँ आप करोड़ों रुपए और कमाते आप इतना है, वहाँ पे खाने के सीन के अंदर बिरयानी जो है वो दो प्लेट और ढक्कन बंद।
<laughs> जी जी
फिर वो कभी कभी होता था हम तंग आके भूख उड़ जाती थी, नेक्स्ट डे आते तो वो कहीं डोंगा पड़ा होता था, ख़राब हो जाता था।
हाँ। अच्छा, चाय के कप भी होते हैं ना फिल्म के अंदर, जो सीन हो रहे होते हैं या ड्रामे में खाली कप, अब वो खाली कप जो है वो आर्टिस्ट को चाहिए ना कि वो इस तरह से पिए, पानी डाल लें या मतलब इस तरह पिए कि वो भरा हुआ कप तो लगे ना।
जी जी खाली कप पी रहे होते जी, पानी डालने बीच में, हाँ
अब वो लग रहा है कि उठा के लेकर जा रहे हैं तो वो लग रहा है कि ये खाली कप है, यानी कि उसका वजन भी तो होता है ना चाय का।
हाँ है ना, वजन भी तो होता है ना खाली कप पे। अच्छा फिर ये बताएं नाज़रीन, आज भी आप कोई भी Drama देख लें, चाहे किसी चैनल पे भी, जो थोड़े मुतवस्सित दिखाए हुए हैं उसके घर में आता है कोई, आप हाथ मुँह धोले में चाय बना के लाती हूँ, अच्छा वो चाय अमीर लोग दिखा रहे हैं, अच्छा वो अखबार पढ़ रहा है, आ, आप की तबीयत कैसी है, अच्छा मैं चाय बना के चाय बना के चाय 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 चाय।
जी हाँ जी
कभी किसी ने नहीं कहा मैं जूस ले आऊँ या मैं कॉफ़ी ले आऊँ या मैं मिल्क शेक ले आऊँ।
जी हाँ, कुछ और आ जाए
उसकी वजह ये कि चाय ही अवेलेबल होती है सिर्फ, जो कि आएगी।
जी <laughs> आएगी।
ये लें, ये आपके लिए, please try this.
बहुत शुक्रिया, thank you thank you.
अब आपने खा के बताना है, इधर आ जाए मेरे साथ, हमने इसको वो करना है, जिग जिग जिग, ओके बिस्मिल्लाह हम्म बताएं कैसा बना।
हाँ जी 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 इसका जो टेस्ट है, नहीं मैं नहीं, देखिए मैं एकदम से नहीं, मैं <laughs>
मतलब अच्छा ना नहीं नहीं, अच्छा एक और एक और, फिर ये दूसरा भी खाए ना, दूसरे में ज्यादा पता चलेगा, आया ना मजेदार।
अब आया टेस्ट वो। हाँ हम्म। ये एक तो सॉरी,
हम्म
एक तो जनाब इसके अंदर जो मसाले हैं ना वो वेरी टेस्टी, और इसका जो मिर्चों का आपने वो तनासुब डाला है वो बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि मैं फाइव स्टार होटल में बैठ के खा रहा हूँ।
हम्म तनासुब, God, doing, thank you.
<laughs> अच्छा, ये कोई मैं मतलब वो मैं मैं सही तारीफ कर रहा हूँ।
नहीं नहीं, मैं सही बता रही हूँ, ऑनेस्टली बहुत ज़बरदस्त है। अच्छा फिर और
और दूसरा, आपने मुझे चाय भी पिलाई है और माशाल्लाह ये जो डिश मैं खा रहा हूँ इसमें मतलब अच्छा फूड जो होता है ना वो सेहत के लिए तो अच्छा होता है, लेकिन मूड को भी अच्छा करता है।
हम्म जी हम्म है ना, आपका तो वैसे ही माशाल्लाह मूड इतना अच्छा था।
हाँ, तो मतलब एक ये चीज़।
लतीफ़ शेख साहब आए
अच्छा, मैं इसमें राही साहब की बात करूँगा, सुल्तान राही साहब, वो हमारे बेहतरीन दोस्त भी थे, मेरे बड़े भाई भी थे।
जी, राय साहब आए, अल्लाह बख्शे उनको। जी जी।
तो वो खाना देखकर वो पहचान जाते थे कि खाना कैसा अच्छा है, क्योंकि वो खुश खुराक थे।
हम्म क्या अच्छा है कि बुरा कैसा है। जी।
वो यानी कि खाने में, जैसे कि अभी आपने मुझसे पूछा।
मैंने कहा आपकी राय बड़ी ज़रूरी थी क्योंकि माशाल्लाह आप भी आर्टिस्ट हैं, आर्टिस्ट की बड़ी एक वो दूरंदेशी भी होती है।
जी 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 जी।
सो Latif Sheikh साहब देखिए टाइम का पता ही नहीं चला, time is money and it's over.
हाँ जी
आज के सवाल का जवाब है थडा, चेक कर लें जाके। आज के जो सवाल था काफ़ी मुश्किल था और उसकी जो आपको बता दूं कि सत्ताईस हड्डियां होती हैं इंसान के हाथ की हथेली में। सो ब्रावो जिन्होंने सत्ताईस जवाब दिया। कोई अच्छा सा पैगाम देना चाहेंगे अपने प्यारे से फैंस को?
जी जी जी। मैं मिशी साहिबा, मैं ये कहना चाहूँगा कि काम इतना ज़्यादा हो गया है कि पाकिस्तान के अंदर मीडिया इस वक्त नंबर वन पोजीशन पे जा रहा है,
हम्म हम्म माशाल्लाह।
लेकिन हम पाकिस्तान के बाहर क्या मैसेज कन्वे कर रहे हैं एज ए पाकिस्तानी?
हाँ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
सवाल ये पैदा होता है कि देखने वाला व्यूअर जो है, आप उनको कितना सेटिस्फाई कर रहे हैं।
हम्म बिल्कुल।
जैसे कि मैंने कहा, एक ख़वातीन का लश्कर चल रहा है, I am sorry, मतलब मैं मतलब मैं ये बात कि चैनल्स के अंदर स्क्रिप्टिंग प्रॉपर होनी चाहिए।
हम्म जी जी कोई बात नहीं, मैंने हम्म ओके,
ख़वातीन के अलावा मतलब मर्द भी तो है ना, उनकी भी तो ज़िंदगी है।
वो भी करे, बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा, वो जब घर से बाहर जा रहा है तो आप उसको दिखाएं ना वो करने क्या जा रहा है।
हम्म करने क्या जा रहा है, सही बात है।
वो ऐसे लगता है कि ना ये लगता है कि वो चोरी करने जा रहा है, ना वो ये लगता है कि वो काम करने जा रहा है या वो जॉब पे जा रहा है।
हम्म
मतलब स्क्रिप्ट के अंदर ये कम से कम ये चीज़ें पहले हुआ करती थीं, दफ्तर में दिखाया जाता था, एक्टिविटीज़ दिखाई जाती थीं और बाकायदा प्रॉपर जिसको हम ये कह लें कि बिजनेस वर्क होता था,
हम्म बिल्कुल। बिजनेस वर्क होता था, एब्सोल्युटली। एक आपके साथ तस्वीर भी, स्माइल चीज।
परफॉर्मेंस में भी। जी हाँ,
Latif Sheikh साहब, मेरी जो टीम है उन्होंने अब मेरे पे जोर डाल दिया है कि टाइम इज़ ओवर।
thank you, over. <laughs> Thank you very much.
तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। इंशाल्लाह अब आपने आते रहना है क्योंकि आप तो इस्लामाबाद में हमारे ज़बरदस्त आर्टिस्ट मौजूद हैं।
जी हाँ, जी जी, मैं मैं बिल्कुल हाजिर हूँ।
All the best to you. इंशाल्लाह आपसे मुलाकात रहेगी और आपका काम भी दिन दुगनी रात चौगनी जो है वो तरक्की करेगा।
Thank you जी, इंशाल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया,
नाज़रीन, आप अपना बहुत ख्याल रखें। इंशाल्लाह मेरी अब आपसे मुलाकात होगी आने वाले बुध वाले दिन रात को नौ बजे लाइव। आज का शो आप रिपीट में देख सकते हैं। कल सुबह सवा नौ बजे, मतलब नौ बीस तक आप बैठ जाना आराम से, साढ़े नौ शुरू होगा और शाम को सवा चार बजे, साढ़े चार शुरू होगा। तो मैंने कहा टेंशन ना लें आप। तो आपका शुक्रिया वंस अगेन, टीम का सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अपना ख्याल रखें, घर वालों का ख्याल रखें, मुल्क से प्यार करें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। मिल के कहते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद।
जिंदाबाद।